तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपकी डिस्काउंट वाली प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाला हूं। तो डिस्काउंट अपन किस तरीके से दे सकते हैं टैली के अंदर, चलिए पहले मैं आपको दिखाता हूं, फिर उसके बाद मैं तरीका बताता हूं कि कैसे अपन उस चीज़ को यूज करते हैं। तो अभी मैं एक सेल्स इनवॉइस ओपन कर लिया हूं, यहाँ पर मैं कुछ नंबर डाल देता हूँ। यहाँ पे मैं कोई सा भी एक लेजर सेलेक्ट कर ले रहा हूँ अभी। ठीक है दोस्तों, मैं यहाँ पे कुछ क्वांटिटी डाल देता हूँ। अब यहाँ पे डिस्काउंट परसेंटेज देने का ऑप्शन है, तो यहाँ पे अगर आप परसेंटेज डालते हैं तो डायरेक्ट यहीं पे माइनस हो जाता है। अब जितना भी परसेंट डालेंगे यहीं पे अमाउंट माइनस हो जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा। अगर आप यहाँ पे परसेंटेज नहीं डालते हैं तो यहाँ पे भी आप डिस्काउंट दे सकते हैं। अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे आइटम नेम के नीचे में ही डिस्काउंट आ रहा है। मैं यहाँ पे अगर पाँच परसेंट डाल दूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अमाउंट कैलकुलेट होके भी आ गया। अगर मैं और कोई भी आइटम एक और डालता हूँ यहाँ पे, ठीक है, मैंने अभी यहाँ पे डिस्काउंट परसेंटेज कुछ भी नहीं डाला, मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ पाँच परसेंट, दस परसेंट, जितना भी डालना है यहाँ पे मैं डाल दे रहा हूँ। अब मैं यहाँ पे जब जैसे ही लास्ट में मैं इधर डिस्काउंट लिखूंगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑटोमेटिक अपना डिस्काउंट माइनस होके ही आ गया। अब अगर मैं यहाँ पे C G S T, S G S T वगैरह डाल के इनवॉइस सेव करना चाहूँ तो मैं सेव कर सकता हूँ। तो यहाँ पे प्रॉपर तरीके से पूरा पूरा कैलकुलेशन हो जा रहा है। ये डिस्काउंट मैंने यहाँ आइटम के नीचे डाला और सारा का सारा डिटेल अपना यहाँ पे आ चुका। तो अपन डिस्काउंट यहाँ भी डाल सकते हैं, आइटम के साथ भी, आइटम के नीचे भी, अमाउंट के साथ में डाल सकते हैं। मान लीजिए अगर आपको अमाउंट के साथ में डालना है, शो करना है, तो आप सीधा सीधा यहाँ पे डिस्काउंट परसेंटेज डालेंगे, यहाँ पे अमाउंट आपका कैलकुलेट हो जाएगा। और बाकी भी तरीका रहता है डिस्काउंट डालने का। अगर ये दोनों ही आप अगर ऑप्शन नहीं यूज करते हैं तो आप अलग से भी यहाँ पे डिस्काउंट करके आप डाल देते हैं यहाँ पे। तो चलिए मैं तीनों ऑप्शन को आपको दिखाता हूँ, शुरू से मैं बताता हूँ कैसे क्या यूज करना है अपने को। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशीष और आप देख रहे हैं Learn Well चैनल। तो आज हम लोग बात करेंगे डिस्काउंट के बारे में। अगर मैं यहाँ पे वाउचर में ले चलूँ, एक नॉर्मल इनवॉइस की एंट्री अगर करने के लिए यहाँ पे जाता हूँ तो एक नॉर्मल इनवॉइस की एंट्री अपन कुछ इस तरीके से करते हैं दोस्तों। यहाँ पे ये सारा डिटेल सब कुछ फिल करते हैं। यहाँ पे मैं आइटम भी सिलेक्ट कर लेता हूँ। अभी आप देख सकते हैं इधर डिस्काउंट वगैरह का कोई भी ऑप्शन नहीं आ रहा है। तो अगर मुझे इसमें अगर नॉर्मल तरीके से एक डिस्काउंट डालना है, एक आध आइटम और मैं मान लीजिए ले लेता हूँ ये वाला भी, ठीक है। अगर मुझे यहाँ पे नॉर्मल तरीके से कोई सा भी एक डिस्काउंट डालना है तो मैं यहाँ पे एक डिस्काउंट का लेजर बना दूंगा। ठीक है, अब मैं इसको सेव कर देता हूँ। मैंने एक डिस्काउंट अकाउंट करके एक लेजर बना लिया। अब यहाँ पे अपने को जो भी रेट वगैरह डालना है मैं यहाँ पे सीधा सीधा रेट डालूंगा और यहाँ पे अपना डिस्काउंट जो भी रहेगा वो इधर आएगा। अब ये अपने को अमाउंट जो है माइनस में लिखना है, तो आप यहाँ पे डिस्काउंट देते समय इसको आप माइनस में इस तरीके से लिख सकते हैं। अब आप माइनस में लिखेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लास्ट में इसका टोटल होके माइनस के साथ में आ जा रहा है। अब ये तो हो गई दोस्तों एक नॉर्मल एंट्री, लेकिन अब इसमें आपको जीएसटी कैलकुलेशन वगैरह सारा कुछ आपके अपने हिसाब से कैलकुलेट करके डालना पड़ेगा। अभी अगर मैं यहाँ पे सीजीएसटी लेके आता हूँ, अभी मैंने यहाँ पे जैसे सीजीएसटी डाला तो इसका क्या कैलकुलेशन आएगा, तो thirty three three seventy nine minus इसको मैं सिक्सटीन सिक्सटी नाइन कर देता हूँ सीधा सीधा। ठीक है, इतना आया इकतीस सात सौ दस पे अपना बारह परसेंट के दोनों आइटम है, यानी कि छः परसेंट आएगा C G S T into six percent अगर करते हैं यहाँ पे तो उन्नीस सौ दो रुपये अपना आना चाहिए। तो अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि दो हज़ार दो रुपये सीधा सीधा कैलकुलेट करके आ रहा है, यानी कि अब आपका जीएसटी कैलकुलेशन वगैरह यहाँ पे ठीक ढंग से नहीं हो पा रहा है। तो इसके लिए अपने को यहाँ पे डिस्काउंट के अंदर भी जाके आपको जीएसटी का ऑप्शन सब कुछ यहाँ पे अप्लीकेबल करके इसमें आपको जीएसटी रेट वगैरह डालना पड़ेगा, कितना जीएसटी रेट आएगा। तो उसकी वजह से आपको फिर कई सारे लेज़र बनाने पड़ जाएंगे, जितने परसेंट के आपके आइटम रहेंगे उतना आपको डिस्काउंट वगैरह देना है। तो काफ़ी सारे अलग-अलग इसमें लेजर्स आपको बनाने पड़ेंगे। इससे क्या होगा दोस्तों कि अपना कैलकुलेशन वगैरह सही ढंग से हो नहीं पाएगा, अपन जो भी इनवॉइस वगैरह यहाँ पे बनाते जाएंगे उससे आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व नहीं हो पाएगी। तो उस प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करना है चलिए देखते हैं। ठीक है दोस्तों, अब अपन पहले क्या करते हैं कि यहाँ पे जो परसेंटेज है अपना डिस्काउंट परसेंटेज वो लेके आते हैं। पहले अपन परसेंटेज डालते हैं हर एक आइटम के साथ में, उसका यूज क्या रहता है उसको देखते हैं। फिर उसके बाद फिर जो आइटम के नीचे वाला डिस्काउंट अपन डाल रहे थे सीधा सीधा अमाउंट आ जा रहा था उसको भी देखेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले दोस्तों अपने को चले जाना है यहाँ पे कंपनी के अंदर एफ इलेवन में, अपने को फीचर्स में जाना है। फीचर्स में जाने के बाद में ये मोर फीचर्स वाले दोनों ऑप्शन आप यस कर लीजिए इसको। अब यहाँ पे इन्वेंट्री वाला जो ऑप्शन रहेगा आपका, इन्वेंट्री वाले ऑप्शन में आपको इधर डिस्काउंट का भी एक कॉलम दिख जाएगा, use discount column in invoices करके। यहाँ पे ये नो किया हुआ है तो इसको आपको यस कर देना है। तो इससे क्या होगा, इनवॉइस में आपका डिस्काउंट कॉलम जो है वो आ जाएगा। तो यहाँ पे आपका डिस्काउंट परसेंट वाला कॉलम अभी ये इनेबल हो चुका है। अभी अगर मैं यहाँ पे चलूँ कोई भी एंट्री करने के लिए, अब अब मैं यहाँ पे डिस्काउंट परसेंटेज डाल सकता हूँ, जितना भी मुझे डिस्काउंट परसेंटेज डालना है वो मैं यहाँ पे डाल दूंगा। ये दूसरा आइटम भी लेता हूँ। ठीक है दोस्तों, अब इसमें भी अगर अपने को परसेंटेज वगैरह देना है तो यहाँ भी सेम हर एक आइटम के लिए अलग-अलग अपन परसेंटेज दे सकते हैं। जैसे वहाँ ऊपर वाले में पाँच है तो यहाँ पे अगर आपको दस परसेंट इसमें देना है तो आप इसको अपने हिसाब से चेंजेस कर सकते हैं यहाँ पे। और अब इसमें जो भी आपका जीएसटी वगैरह लगेगा वो आपका सीधा-सीधा कैलकुलेशन जो है वो आपका इसी टोटल अमाउंट पे होगा, अठारह हज़ार उनहत्तर वाले पे। अगर वही आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो सिक्स परसेंट के हिसाब से इतना ही आएगा। अगर मैं यहाँ कैलकुलेटर में जाऊँ एट्टीन जीरो फिफ्टी नाइन कर देता हूँ इंटू सिक्स परसेंट, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये एग्जैक्ट अपना कैलकुलेशन सही होके आ रहा है। तो ये अपना फ़ायदा हो जाता है दोस्तों कि आप अगर आइटम वाइज डिस्काउंट डाल रहे हैं तो, अगर आप लेज़र वाइज वाउचर एंट्री करते हैं तो लेज़र के हिसाब से बिना आइटम वाली अगर आप एंट्री करते हैं तो लेज़र के हिसाब से फिर तो आपका वही वाला आएगा, डिस्काउंट का लेज़र बनेगा और वही आपको डालना पड़ेगा। लेकिन अगर आप आइटम के साथ में बिलिंग करते हैं तो ये आपको एक फ़ायदा मिल जाता है, हर एक आइटम के लिए आप अलग-अलग डिस्काउंट दे सकते हैं। अभी यहाँ पे दोस्तों सीधा-सीधा हम लोग परसेंटेज डाल रहे हैं और अपना ये अमाउंट में ये टोटलिंग में जाके वहाँ पे ऐड हो जा रहा है, यानी कि माइनस होके ऑटोमेटिक यहाँ पे टोटल अमाउंट आ रहा है, फिर उस पर सारा कैलकुलेशन हो रहा है। लेकिन अगर आप यहाँ पे डिस्काउंट परसेंटेज नहीं देना चाहते तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, चलिए अभी मैं यहाँ से ये जो डिस्काउंट परसेंट है मैं यहाँ से भी हटाता हूँ। खैर हटाने की ज़रूरत नहीं है, आप चाहें तो हटा भी सकते हैं। तो अगर मैं यहाँ से डिस्काउंट परसेंट हटाऊंगा तो मैं वापस जाके यहाँ पे एफ इलेवन फीचर में ये वाला जो ऑप्शन है कॉलम वाला, मैं इसको नो कर दूंगा। तो ये नो करने से क्या होगा, यहाँ पे अभी डिस्काउंट नहीं आएगा, लेकिन फिर भी अपने को डिस्काउंट शो करना है और वो प्रॉपर आना भी चाहिए। अगर मैं यहाँ पे भी बिलिंग करने जाऊँ, ठीक है, तो अभी यहाँ पे अपना डिस्काउंट डालने का आइटम के साथ में अभी कोई ऑप्शन नहीं आ रहा है। यहाँ पे अपना डायरेक्ट सीधा सीधा ये फुल अमाउंट ही आ रहा है। तो यहाँ पे जो नीचे में इस आइटम के नीचे में डिस्काउंट वाला ऑप्शन आ रहा था वो कैसे लेके आना है दोस्तों, तो यहाँ पे अपने को F eleven F twelve feature में जाना है। तो यहाँ पे एफ ट्वेल्व करेंगे अपने को वाउचर में ही रहते हुए, और यहाँ पे लास्ट में आपको दिखेगा प्रोवाइड कैश ट्रेड डिस्काउंट करके। अगर आपका ये ऑप्शन नहीं दिख रहा है तो आप शो मोर कॉन्फ़िगर वाला या ऊपर वाले दोनों को यस कर लेंगे तो ये आपको दिखने लगेगा। तो यहाँ प्रोवाइड कैश ट्रेड डिस्काउंट करके है दोस्तों, इसको अपने को यस कर देना है। इसको यस करने के बाद में अब आपको यहाँ पे ऑप्शन आ चुका है। इस आइटम के नीचे में आपको हेडिंग दिख रही होगी डिस्काउंट करके। डिस्काउंट के बाद जस्ट आपको पाँच परसेंट या जो भी परसेंटेज आपको देना है इसको डिस्काउंट वो डालना है। यहाँ जैसे मैंने पाँच डाला तो ये सीधा सीधा बता दिया कितना अमाउंट इनका माइनस हो रहा है इस आइटम का। दूसरा आइटम लेते हैं दोस्तों, ठीक है, यहाँ भी अपना साइड वाला डिस्काउंट अपन ने हटा दिया है, अपन सीधा यहीं पे ही डिस्काउंट डालना है, जितना भी अपने को परसेंटेज डालना है सीधा सीधा यहीं पे डालेंगे और उसका एग्जैक्ट उतना अमाउंट यहाँ पे निकाल के दे देगा। लेकिन अभी इसका इफेक्ट आप देख रहे हैं कि इस वाले अमाउंट में नहीं आ रहा है, जो लास्ट में इसका टोटल अमाउंट है उसमें नहीं आ रहा है। तो इसका इफेक्ट दिखेगा कहाँ? इसका इफेक्ट अपन दोस्तों डालेंगे एक डिस्काउंट के लेजर के अंदर। अब डिस्काउंट के लेजर के अंदर कैसे डालना है? अब जैसे अपन ने जो भी लेजर ये बनाया हुआ है डिस्काउंट या डिस्काउंट अकाउंट का, तो इस लेजर के अंदर में आपको यहाँ पे टाइप ऑफ लेजर जो है इसको डिस्काउंट सेट करके रखना है। ठीक है, आप इस टाइप ऑफ लेजर को डिस्काउंट पे जैसे ही सेट करेंगे आप देखेंगे कि ये ऑटोमेटिक यहाँ पे माइनस होके ऑटोमेटिक आ गया। जैसे ही आप लेजर डिस्काउंट ये वाला डिस्काउंट लेजर सेलेक्ट किए, यहाँ पे जितना भी अमाउंट डिस्काउंट आपने दिया हुआ है वो माइनस होके आ गया बाईस सौ निन्यानवे। अगर मैं इसमें एक और आइटम डालता हूँ, अभी यहाँ पे एक और आइटम ले लेता हूँ, ठीक है, इसमें भी मैं डिस्काउंट दे देता हूँ, चलिए इसमें आठ परसेंट दे देता हूँ। तो यहाँ तुरंत ही कैलकुलेट हो गया चौदह सौ चालीस रुपये आठ परसेंट। और यहाँ पे भी आप नीचे वाले लेजर में भी देख सकते हैं, डिस्काउंट अकाउंट वाले लेजर में यहाँ भी ये डिस्काउंट का अमाउंट बढ़ चुका है। एक आइटम और लेना है, जितने भी आइटम आपको डालने हैं उतने आइटम यहाँ पे आप डाल सकते हैं। ठीक है, इसमें पाँच परसेंट दे देते हैं, अस्सी रुपये और भी यहाँ पे तुरंत ही बढ़ जाता है। तो इस तरीके से आप डिस्काउंट लेजर का यूज कर सकते हैं। अब इसमें जो भी आपके जीएसटी वगैरह है वो आप डालेंगे तो वो आपका कैलकुलेट हो जाएगा ऑटोमेटिक। अब इसमें जो भी आपका जीएसटी कैलकुलेट होगा उसमें आपका टोटल अमाउंट माइनस डिस्काउंट, फिर उसके ऊपर में अपना जीएसटी कैलकुलेशन हो जाएगा। तो ये अपनी एक प्रॉपर एंट्री हो जाती है। और ये वाला आपको ऑप्शन डिस्काउंट का टैली में डिफ़ॉल्ट ही मिल जाता है, इसके लिए कोई TDL वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इस डिस्काउंट का यूज करके आप अपना प्रॉपर अकाउंटिंग कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों कैसी लगी वीडियो बताइए कमेंट करके। वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके जरूर रखिए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द। Thank.